हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको Loropetalum plant की केयर और propagation के बारे में बताऊंगी। कुछ जगह इसे Lalsa या Lal badsha भी कहते हैं। ये एक permanent, easy to grow, low maintenance, hardy plant है। आप इसे ऐसे बॉर्डर या Hedge plant की तरह भी ग्रो कर सकते हैं और ऐसे पॉट में भी ग्रो कर सकते हैं। ये छोटे साइज़ के पॉट्स में भी बहुत अच्छे से ग्रो करता है। अगर आप कुछ और ऐसे प्लांट्स के बारे में जानना चाहें जो कि छोटे साइज़ के प्लांटर्स में भी अच्छी ग्रोथ करते हैं, तो उससे रिलेटेड वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं इसकी रिक्वायरमेंट्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट के बारे में। Loropetalum एक सन लविंग प्लांट है। इसे अच्छी ग्रोथ और ऐसी सुंदर पर्पल कलर्ड लीव्स के लिए कई घंटों की डायरेक्ट सनलाइट चाहिए होती है। अगर इसे प्रॉपर सनलाइट ना मिले तो इसकी लीव्स ऐसे ग्रीन कलर की होने लगती हैं। अब अगर इसकी सॉइल की बात करें तो सॉइल इसे वेल ड्रेन चाहिए होती है। इसके लिए वेल ड्रेन सॉइल आप एक पार्ट गार्डन सॉइल, एक पार्ट सैंड और एक पार्ट कंपोस्ट मिलाकर बना सकते हैं। अब इसकी वाटरिंग की बात करें तो पानी इसे तभी दें जब इसकी सॉइल ड्राई हो जाए। ड्राई सॉइल के अलावा इसकी लीव्स का मुरझाना भी हमें बताता है कि अब इसके पानी देने का टाइम हो गया है। अब हम बात करते हैं इसकी propagation के बारे में। आप इसे कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप इसकी ऐसी कटिंग, कुछ कटिंग्स लेकर उनकी नीचे की दो तीन नोट्स की लीव्स को हटा लीजिए। फिर कटिंग्स को ऐसे पानी में डाल लीजिए और बस पंद्रह से बीस दिनों में ही इसकी कटिंग्स में ऐसी रूट्स डेवलप हो जा हो जाएंगी। अब आप इन कटिंग्स को सॉइल में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी तो please like करें, शेयर करें और मेरे channel को SUBSCRIBE करें। Thank you and happy gardening.